जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel the smart edu for you में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी स्कॉलरशिप के एक ऐसे सस्पेक्ट के बारे में जो कि कॉमन है और बहुत से बच्चों के स्कॉलरशिप के लॉगिन आईडी पर ये शो हो रहा है। तो दोस्तों ये है आईएफएससी कोड को लेकर के। दोस्तों बहुत से बैंक अपना आईएफएससी कोड चेंज कर रहे हैं इस समय, और स्टूडेंट ने पहले फॉर्म भरते समय जो बैंक का पहले आईएफएससी कोड था उसे ही फिल कर दिया है और वर्तमान में उस बैंक का आईएफएससी कोड चेंज हो चुका है और कुछ और हो गया है, या फिर कुछ एक हफ्ते बाद या जो है चार पाँच दिन बाद आ, कुछ बैंकों के आईएफएससी कोड चेंज होने वाले हैं। तो इस स्थिति में उस स्टूडेंट का स्कॉलरशिप कैसे आएगा, या ये कहूँ कि कुछ स्टूडेंट ये सोच रहे हैं कि कैसे वो अपना आईएफएससी कोड अपने स्कॉलरशिप के फॉर्म में चेंज कर लें, उनके बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो दोस्तों चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जिन स्टूडेंट को अपने बैंक का आईएफएससी कोड को लेकर के डाउट है अपने फॉर्म में, तो दोस्तों उनको निश्चिंत हो जाने की ज़रूरत है, क्योंकि सभी निदेशालयों को ये जानकारी दे दी गई है आईएफएससी कोड के बारे में, और जो आईएफएससी कोड नया आईएफएससी कोड जनरेट हो रहा है बैंकों द्वारा, ठीक है, या बैंकों का, वो उनको दे दिया गया है, निदेशालयों को पहुंचा दिया गया है। तो इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और आपका जो आईएफएससी कोड है ऑटोमेटिकली चेंज कर लिया जाएगा आपके फॉर्म में, ठीक है। तो जिस भी स्टूडेंट का आईएफएससी कोड गलत है उनके स्कॉलरशिप के फॉर्म में, तो उनको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, उनका जो आईएफएससी कोड है वो ऑटोमेटिकली चेंज कर दिया जाएगा और आपके फॉर्म में यदि कोई गलती नहीं है आईएफएससी कोड के अलावा, तो आपकी स्कॉलरशिप 100% आएगी। तो ये अपडेट था यूपी स्कॉलरशिप के करेक्शन को लेकर के, ठीक है। I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर यूपी स्कॉलरशिप से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस लाते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।